Hello Magical Minds, Dear आज हम जो है National Organization में Insolvency and Bankruptcy Board of India जिसको की हम लोग IBBI भी बोलते हैं और हिंदी में भारतिये दिवाला और शोधम अशंता बोलते हैं इसके बारे में पढ़ने जा रहे हैं तो हम ही यह देखना है कि Basically IBBI होता क्यूं है और यह है क्या तो चलिए इसको आगे हम देखते हैं तो सबसे पहले Insolvency and Bankruptcy Regulator in India यानि कि आपको यह पता लग रहा होगा जो इंडिया में Insolvency and Bankruptcy चाहे वो individual की हो चाहे वो partnership firm की हो चाहे वो company की हो आज की date पे उसमें अगर कोई regulate करता है तो वो regulate कौन करता है वो regulate Insolvency and Bankruptcy Board of India जो है वो करता है तो आपको पता होना चाहिए जैसे कि bank को कौन regulate करता है RBI regulate करता है RBI किसको करता है banks को करता है आपको पता है insurance company को कौन regulate करता है insurance companies को IRBA insurance regulatory development authority जो है regulate करती है ठीक है अगर मैं आपको कहूं कि Forex market को कौन regulate करता है तो Forex market याने foreign exchange market को RBI ही RBI regulate करता है अगर मैं आप से कहूं कि share market को कौन regulate करता है तो share market को SEBI जो है वो regulate करता है right ऐसे ही insolvency and bankruptcy आज की date में अगर इंडिया में होती है तो उसको कौन regulate करता है IBBI regulate करता है यहां पर एक बात मुझे और याद आ रही है जो मैं आपको याद दिलाना चाहूंगी कि RBI को RBI Forex को regulate करता है foreign exchange को regulate करता है यानि कि अगर किसी को currency exchange करानी होती है तो foreign currency को कौन regulate करता है RBI और वहां पर Forex के case में RBI को एक extra बात मुझे याद आई यह तो मैं आपको बता दू dirty regulator बोलते है dirty regulator बोलते है क्यों बोलते हैं यह मैं आपको बता दू अब इत बात बताईए RBI bank पर control करता है तो क्या RBI के पास जाकर पैसा जमा कराए जा सकता है answer is no right RBI saving account खोलता है answer is no यानि RBI player नहीं है RBI banks के उपर regulation के लिए बना है सेभी regulation के लिए बना है सेभी market का काम थोड़िया कर देता RDA regulation के लिए बना insurance company पर वह insurance का काम थोड़िया करता है लेकिन in the case of Forex market RBI जरूरत पढ़ने पर खुद भी market पर उता रहता है अगर foreign currency जो है बहुत ज्यादा है तो उसो एब्सॉब करने के लिए कम है तो supply के लिए RBI वहाँ player भी बन जाता है तो in the case of Forex RBI जो है Forex market के लिए dirty regulator क्यालाता है क्योंकि वहाँ पर एक यह ऐसा regulator है जो regulate तो करी रहा है और market पर player का भी काम कर रहा है तो यह तो basic introduction था चलिए अब हम बात करते हैं IBBI की तो IBBI एक regulator है आपको समझ में आ गया यहाँ पर IBBI आया कभी इंडिया में 2016 को आया आया कभी इंडिया में 2016 को जो है वह यह इस्टैबलिश हुआ ठीक है कैसे 2016 को इस्टैबलिश हुआ इसकी बात अभी हम करेंगे right headquarter का है इसका New Delhi को है New Delhi में headquarter है तो हम देखेंगे कि कैसे कैसे यह काम करता है right तो सबसे कले हम देखेंगे कि IBBI है क्या इंसल्वेंसी और बेंक्रप्टी बोर फिंडिया इस इंडिया इसके पहले चीज में आपको बताना चाहिए 2016 में एक इंडिया में एक नया act आया जिसको हम बोलते इंसल्वेंसी और बेंक्रप्टी कोड इंसल्वेंसी और बेंक्रप्टी कोड 2016 जब आया तो इसी में आपका IBBI की बात कही है और यहीं से यह regulator बना तो सबसे पहले हमको यह पता होना चाहिए कि इंसल्वेंसी और बेंक्रप्टी कोड है क्या होता क्या था कि इंडिया में कोई भी कंपनी बिजनस करने आई उसने बिजनस किया अब आपको अच्छे से पता है कोई जरूरी तो है नहीं कि बिजनस सक्सेस्पुल हो और सक्सेस्पुल हो और सक्सेस्पुल अगर नहीं होत तो यहां पर क्या होता था कि कंपनी जो है वह डूब जाती थी ठीक है कंपनी डूब जाती थी अश्य के बंदा लगा हुआए इसको विश्याटNever के प्रॉच से ऊनके जो डिटर से उसे जो है डूबि में लगा हुआ मक्तनी समान को बेचा जाएगा ठीक है समान को बेचने के बाद जो पैसा आएगा उससे क्रेटर का पेमिंट किया जाएगा तो इन सब में लग जाते थे बहुत साल फिशर की बात लीजे 2009 में वो जो इंसॉल्वेंट बेंकरफ डिसाइड हुई और जो है उसको 2015 जो है लग गया 2015 जो है पूरा प्रोसेस होते होते जो है 2015 लग गया तो आप खुछ सोचिए कि कितना ज्यादा टाइम कंस्यूमिंग होता था अब आज की डेट में क्या फॉरिन कंपरी इंडिया में आईगी ऐसे में बिजनस करने जहां पर इतना लंबा प्रोसेस हो जहां पर इतना टाइम जो है लगे किये जा रहें किये जा रहें किये जा रहें किये जा रहें बिजनस किये जा रहें मतलब कि यहां आया कंपनी ने बिजनस इस्टैबलिश की आईडिया नहीं चला तो यह नहीं कि दूसरे आईडिया प कराना है कंपनी इंसल्वेंट हो गई यह तो पाच पाच शे शे साल मुकदमा चल रहा है और हो रहा है तो इंडिया इस ऑफ डूइंग बिजनस इंडेक्स ऑफ वर्ड बैंक यह मैं आपके साथ अल्रेडी डिसकस कर चुकी हूं और मैंने आपको बताए है कि पिछले कुछ सा अर्व इंडिया जो है नीचे रंग से जो है काफी उपड चाड़ा है तो उसका रिजन यहीं सब कोड है तो यहां पर जो है एंस पहले क्या होता था एंस यालेटी और डियार्टी में कैस ही चलता रहता था वह बहुत लंबा केस चार चार-पास साल जो है चलता था रहिए तो यहां पर जो है यहां पर जो है यह चीज बोली गई कि कुछ ऐसा होना चीए जिससे यह फास्ट हो तो इसी के लिए इंसॉल्वेंसी और बैंकरप्सी पोड जो है इंडिया में आया कारश क्या है तो पहले क्या था कि जो वी मतलब कि ऐसा प्रॉसस होता कोई कंपनी जो है बैंक्रप्ट कोई कंपनीат इंके पास Marrios Emir पुराने टाइम पर टों दो होता था वह द्याट यह देट रिकर्परी ट्रिबिनल इनके पास चलता था और और NCLAT के पास case चलता तो असालों लग जाते थे, तो insolvency and bankruptcy के process को fast करने के लिए इंडिया ने एक नया code लाया IBC, अब आपको यहां पर एक चीज और पता होनी चाहिए, आपको यह भी पता होना चाहिए कि दो बड़ यूज हो रहे हैं, insolvency and bankruptcy, तो दोनों में अंतर क्या है, क्या difference है दोनों में, दो बड़ हो गया, एक तो हो गया insolvency और दूसरा हो गया bankruptcy, तो insolvency एक ऐसी situation को कहते हैं, जब कोई business या company या कोई individual अपने creditors को payment करने में सक्षम नहीं रह जाता, capable नहीं रह जाता, उसका payment पूरा नहीं कर सकता है, तो उसको हम बोलते हैं, insolvency वाली condition, और bankruptcy क्या होता है, कि जब ऐसा हो जाता है, तो court उसको bankrupt बोल देता है, और उसको बोलता है, कि हाँ ठीक है, अब जो है, तुम bankrupt हो, एक legal status दे देता है, एक legal status दे देता है, कि हाँ ये bankrupt है, राइट, बतलब court उसके कह रहता है, कि भाई अब तुम bankrupt हो, तो जब court जो है, उसको bankrupt बोलेगा, तो वो क्या किलाएगा, बेंक्रप्सी, और जब उसकी solvency, position जो है, वो खतम हो जाएगी, तो उसको क्या बोलेंगे, इंसल्वेंट, और जब उसको उसको कोट मुहन लगा देगा, तो उसको क्या बोलेंगे, बेंक्रप्सी, तो इसल्वेंसी के बाद, बेंक्रप्सी होता है, एक वर्ड मैं आपको और बताना चाहूंगी, एक दो तरम और बताना चाहूंगी, इक होता है, इसल्वेंट, दूसरा होता है, वाइनिग अडिया देजोलूशन, यानि कि firm खतम हो रही है, और जहां जब firm खतम हो जाती है, तो firm की ऐसेट को बेचकर लाइवलिटी प्रेमेंट किया जाता है, यह वाइनिग अप रहा है, यानि कि दिसल्वेंट के बाद वाइम अप स्ट इंसॉल्वेंसी एंड बेंक्रप्सी ओड जो है वो आया तो इतना आपको एक आइडिया लग गया होगा मेरा गला थोड़ा सही नहीं है तो थोड़ा से मेरा साउंड अजीब सा हो रहा है बट आय होग कि मैं जो समझा रही हूं आपको समझ वे आ रहा हूगा तो यहां पर इनका काम क्या है इनका काम यह है कि इंसॉल्वेंसी एंड बेंक्रप्सी बोर्ड ओफ एडिया एक ऐसी रेगुलेटरी बॉड़ी हो गई जिसका काम क्या है कि जो भी पर जो भी इंसॉल्वेंसी और बेंक्रप्सी का पूरा प्रोसेस है इंसॉल्वेंसी इंसॉल्वेंसी कि असेट को बेच कर कितना प्रॉपर्पेमेंट किया रहा है यह पूरा इक प्रॉस होगा इस में तो इसे इस कुछ लोग और कॉन इन्वॉल्व होगे को इन्वालव होगे इसके बारे में जज्जिमेंट क्या ओगा तो यह इंसोलवेंसी का प्रॉस जो है फास्ट हो पाए जो भी कंपनी बैंकरफ्ट हो गई है उसकी एसेट को बेच कर जल्दी से जल्दी जो है लाइविल्टी इसका पेमेंट किया जाए ताकि लोगों को ज्यादा लॉस ना हो क्योंकि पहले क्या होता था कि चार चार पाच पाच छे-छे साल रख जाते थे जिसक कारण जो एसेट है कोई भी अगर कंपनी सोचो बैंकरफ्ट हुई है जैसे किंफिशा 2009 में हुई त्याव उसकी एसेट को आप बेच रहो प्रॉसेस में लगा रहो पाच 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 छे-छे साल तो एसेट की वैल्यू तो और डाउंग्रेड हो चली जाएगी और दीग्र इसलिए आईवी बिया जो है लाया गया ठीक है ताकि प्रॉसेस जो है वन एयर में खतम हो चे महीने वन एयर में एक साल में जल्दी से खतम हो और जो बंदा बिजनस कर रहा है वह एक बिजनस से छुटकारा पाकर जो है दूसरे बिजनस राएंट्री करके कोई नया काम जो है यह सारी चीजे जो है यहां पर की गई तो एक आप लोगो को आईडिया लग गया होगा कि है क्या और हो क्या रहा है यहां पर चलिए आगे देखते हैं तो यहां पर अब देखिए आई बीबी आई में कौन-कौन क्या-क्या होता है आई बीबी आई में क्या-क्या चीज यह हम देखने जा रहे हैं तो यहां पर हम देखेंगे IBBI में कि The Insolvency Resolution Professionals, The Insolvency Resolution Professionals, दूसरे होते हैं The Insolvency Professional Agencies, The Adjudicating Authorities प्रफेशनल्स को देखता है जो जो है काम करते हैं सबसे पहले आपको समझना चीह कि फिरी सल्हूंशंव कॉन कॉन होते हैं हमारे कमपनी सेक्रेटरी भी यह प्रोफेशन अपनी प्रैक्टेस के साथ चला सकते हैं ठीक है आई बीबी आई का उनको एक्जाम देना पड़ेगा तब अगर आप जो है इन्सोल्बेंसी रेजूलूशन प्रोफेशनल बनना चाहते हो तो आपको आई आई बीबी आई का एक्जाम देना पड़ेगा सबहने आ ये बाद तो यहां पर Insolvency Resolution Professionals का काम क्या होता है चीज को समझो पहले सपोज हम कोई भी एक्जाम्पल आपको पता होगा कि कुछ साल पहले जो है भूशन तो भूशन स्टील को टाटा ने अक्वाइर किया था टा ने क्वाइर किया था राइट अक्वाइर डाटा तो भूशनस प्थी एक एसी कंपनी यह जो खतम वह गई है खतम होने वाली है, right, तो बूशन इस्टील किस पे चल रही थी, जब पंपनी लॉस पे चल एगी, यह और कोई भी। आएगा, जसना एक्जाम दिया, वह उसकता है, ठीक है, वह आएगा, यह देखेगा कि suppose भूशन इस्टील ने लोन जो है ले रखा था SBI बैंट से भूशन इस्टील ने लोन ने रखा था SBI बैंट से तो भूशन इस्टील तो लॉस में चल रही है और SBI को रिकवरी करनी है राइट इन डाइट केस इस्क्यूसमी इन डाइट केस जो है SBI को भूशन स्टील से रिकवरी करने है अपने लोन की तो SBI के पास को लेटरल से क्योटी के तवर पे कुछ एस्ट होगी तो पहले पुराने टाइम पे अगर यह चीज होती तो क्या होता पुराने टाइम पर यह चीज होती तो यह होता कि SBI को जाके DRT और NCLAT के सामने केस चलाना पड़ता फिर अपना जो है यहां पर क्या होगा अगर हम पुराना वाला प्रोसेस बूल जाए और IBBI की बात करें तो इन दाट केस क्या होगा कि यह इंसल्वेंसी प्रोफेशनल्स को जो है अपोइंट करेंगे insolvency professional आएगा inte उनसी प्रोफेशनल यह देखेगा कि किस loan के अग्षड कोई सी एशेट है उसको रेकोनाइस करेगा जाके देखेगा कि सपोज loan के loan की सिकर्टी पर तो और के building र को को लित्रय था जाके building को देखेगा असली में है कि नहीं है कहां है चेक करेगा, वेरिफाइ करेगा क्या वेलुएशन है उसको बेज कर कितना मिलेगा ठीक है और एसेट विकवा कर जो है लोन की रिकवरी करवा देगा यह काम है इंसॉल्वेंसी रिजॉलूशन प्रोफेशनल का पहला चीज तो यह हो सकता है दूसरा रास्ता यह हो सकता है कि इंसॉल्वेंसी रिजॉलूशन प्रोफेशनल कुछ आईडियास दे कुछ चीजे बताए कुछ प्रोसेस बताए जिससे की वूशन स्टील का बिजनस फिर से चल पड़े यह भी दे सकता है बात इंसॉल्वेंसी रिजॉलूशन प्रोफेशनल के वल तरीके बताएंगे बात मानना ना मानना बूशन स्टील और क्रेडिटर याने इस भी आई पर डिपेंड करता है कोई जरूरी नहीं है यह की इनकी बात मानी ही जाए प्रोफेशनल की वो तो बस आईडियास देंगे तीसरा रास्ता यह है कि मेभी भूशन स्टील को जो की एक्च्वल में हुआ कि भूशन स्टील के बिजनस को खरीनने वाले मार्केट में बैठे हो तो उनको जो है यह इनसॉल्वेंसी प्रोफेशनल जो है बिजनस बिकवा दे तो इस दहन से इन प्रोफेशनल को काम करना रहता है और इसके रिगार्डिंग इनसॉल्वेंसी इन बैंकरप्सी कोड में टाइम लिमेट बताई गई है और उस प्रोसेस को यह प्रोफेशनल जो है विदिन टाइम फ्रेम जो है खतम करवाते हैं आइडिया लग गया कि इनसॉल्वेंसी रिजॉल्वेंसी प्रोफेशनल का क्या काम होता है आई होप लग गया होगा ठीक है दूसरा होती है इनसॉल्वेंसी प्रोफेशनल एजिनसी जैसे कि हमारा CS Institute जो है वो हमारे उपर कंट्रोल रखता है आपको पता है ठीक है जैसे कि हमारा जो CS Institute है वो हमारे उपर कंट्रोल रखता है आपको अच्छे से पता है अगर Members कंट्रोल के बाहर जाते है तो Membership Cancel भी हो सकती है वैसे ही आप कहलीजिए कि जो Insolvency Professional Agencies है वो Insolvency Professionals पे कंट्रोल रखती है उनको रेगुलेट करती है कि वो काईदे से काम करें अब जैसे हमारे अपने Professional Ethics है जिनको मुझको फुल्फिल करना पड़ता है जिस भी कंट्रोल रखनी के लिए यह भी जो है अपनी बाते जो है वो मानें तो यह जो चीज है तो यहाँ पे जो Insolvency Professional Agencies है वो Insolvency Resolution Professionals के Professional Ethics के रिगारिंग उनको क्या करती है गवर्न करती है अगर कुछी भी मतलब कि डिस्प्यूट होता है कुछ प्रोब्लम आती है तो यहाँ पे काम करेंगी और इसके बाद Information Utility यहने कि जो भी Information है जो भी Knowledge चाहिए वो सारा आपको IBBI Insolvency Board of Insolvency and Bankruptcy Board of India जो है वो प्रोवाइड करेंगा आगे रिखते हैं Insolvency Professionals का आपको idea लग गया तो यहाँ पे Insolvency Professionals मैंने आपको बताया था कि पहले आपको एक्जाम देना पड़ता है IBBI का फिर आप IBBI में अपना Registration करा पाते हो इसके पहले उनको जो है Insolvency Agency में अपना Enrollment करवाना पड़ता है और इंवल्ड इन डिजॉलूशन प्रोसेस ऑफ इन इंसॉल्वेंट इंडिविज्वल का Insolvency Companies LLP Partnership इन सारी चीजों का इंसॉल्वेंशी यह देखते हैं तो यहां पर जो प्रोफेशनल से उत्राइज होते हैं कि इंसॉल्वेंट इंडिविज्वल कंपनी की ओर से काम करेंगे यही चीज मैंने आपको बताया था अभी भूशन स्टील का मैंने आपको एक्जांपल समझा दिया था ठीक है इंसॉल्वेंशी प्रोफेशनल पूरा जो एक वाइनिंग अप का जो पूरा प्रोसेश होता है लिक्वडेशन का पूरा प्रोसेश होता है कि असेट को भिकवाना उसके थ्रूपेमेंट करवाना यह सारा प्रोसेश जो है यह प्रोफेशनल करवाते हैं राइट च फॉंक्शन क्या है एगशेंसी हें का अगर हम एंसलोंवेंसी ब्री असेटंप हुड फॉर की सेक्षिन 2-0-4 के कॉर्डिंग देखे़ तो इंसलोंवेंसी प्रोफेशनल्राइजंसी as the primary functions of granting membership दो इंसलोंवेंसी प्रोफेशनल सेटोंक से Comes deep and प्रेविलेजेज क्या हूंगे सेवगार्स क्या हूंगे आसो इनकॉर मेंबर्स के कोई भी ग्रीवियांस है उनको यह रिजॉल्व करेंगे और कॉडनीड मेंबर्स की प्रैक्टिस को वाच करेंगे कोई गलती अच जासर वकीलों के बार काउसल रखते है तो वेAmouvert amendment Senior को वे इंजन से gratuitous जो है कंट्रोल रखती है अगर किसी को ातों सौनीड रफेश्चीनल बना चाहते पर शाहते हो तो क्या-क्या होना चाहिए? इंडियन रचिडेंट होना चाहिए, छन्सानली चाहिए, सल्वेंट होना चाहिए, ठीक है? इसके अलावा, कॉलिफीकेशन होनी चाहिए, जैसे CS है, तो CS प्लस 10 साल का प्रैक्टेसिंग एक्सपिरियेंस है, ठीक है? कोई graduate है तो graduate के साथ 15 साल क बन सकते हैं इसके अलावा कभी भी जो भी परसन इंसोलवेंसी प्रोफेशनल बनने जा रहा हो उसको कभी भी अपरादी नगोशत किया गया हो किसी कोट या लोके तहप ठीक है और छे महीने से ज्यादा की सजा ना मिली हो उसको या कभी भी उसने मोरल टर्पिटूड एंड प्रपिटूड प्रपिटूड ना किया है जिसको छे महीने से ज्यादा की सजा ना मिली हो जिसने कोई मोरल ट्रपिटूड ना किया हो तो यहां पर आपको यह चीज ध्यान में रखनी है तो अगर आप इंसल्वेंसी पोफेशन बनना चाहते हो उसका कोर्स करना चाहते हो इसके आगे क्या लिख रहे हैं कि सबसे पहले एप्लिकेंट को यह तो सबसे पहले आपको इंसल्वेंसी प्रोफेशनल एजनसी में रजिस्टर करवाना पड़ेगा जैसे हम कभरी सेक्रेटरी है तो हम लोग को आईसी एसाई में अल्रेडी हमारा रजिस्ट्रेशन रहता है उसके बाद हमको एक्जाम देना पड़ता है नैशनल इसक् सब्सक्राइब की मेंबर्शिप जो है मिल जाती है तो यह सिंपल आपको कह रहे हैं यह चीज आप जो है आई बीबी आई की साइट पर भी जाकर देख सकते हैं अभी मैं आपको दिखा रहेंगे या आप कहलो बोर्ड ऑफ डैरेक्टर्स में कौन-कौन रहता है तो यहां पर दस मैंबर रहते दस त das अमेंबर आपको याद रहना रहते हैं एक चेर मैं रहेगा को प्लेए को डैलिए नोमीनेट करेंगा तीन मेंबर रहेंगे जिसको Central Government नमिनेट करेंगी ठीक है ठीक है 3 members of Central Government रहेंगे और 3 members of 5 members of nominated by Central Government रहेंगे ठीक है total 10 लोग होते है, 1 member nominated by RBI आपके 3 members of Central Government और 5 members of nominated by Central Government तो यह आपका structure है कौन-कौन IBBI के सहता ले सकता है कौन-कौन यह मैंने आपको पहली बता दिया LLP पार्टनर्शिक फ़र्म और इंडिविज्विज्व और इन सब का Insolvency and bankruptcy जो है IBBI देख सकता है तो Insolvency and bankruptcy law को बहुत आसान बना देना Insolvency resolution process जो है उसको fast कर देना और different adjudicating मतलग जो पहले बहुत लंबा legal process चलता था उसको short कर देना यह हमारा IBBI का काम है तो who can apply for solvency for insolvency under IBC तो यहां पर कौन-कौन apply कर सकता है कोई भी insolvent business है उसके financial creditors operational creditors and corporate data scan file for insolvency यह question आसकता है who is the chairman of IBBI the current chairperson of IBBI is dr. Ms. Sahoo right एक बार मैं आपको दिखा भी देती हूँ यह देखिए इसके बाद आपको टू जो है पार्ट टाइम्बर्स दिख रहे हैं इसके बाद आपको थ्री है पार्ट टाइम्बर्स दिख रहे हैं तो टोटल टैन मेंबर्स है राइट तो यह आपको एक आइडिया लग गया होगा यह बोड ऑफ डाइडिक्टर पाई वी ब्या में कौन कौन होते हैं अब यहाँ पर इक और चीज़ में आपको दिखाना चाहूंगी Insolvency Professional Agencies देखें कौन कौन सी है Insolvency Professional Agencies देखें आपको देख रहा है ICSI Institute, ICSI Institute Insolvency Professional Agencies of Institute of Cost Accountants of India तो ICMAI वालों का ये तीन आपकी Insolvency Agencies है तो पहले हमें Insolvency Agencies का Member बनना पड़ता है उसके बाद जो है IBBI का एक्जाम दे सकते हैं इसका भी आपको एक आइडिया लग गया कि कौन है यहां पर Agencies हम किसको कह रहे है Information Utilities कोई भी Information Utilities यानि कि कभी भी IBBI से जो Contact करना हूँ उसका पूरा जो है एड्रेस आपको यहां पर दिया हुआ है Information Utilities में इसके अलावा Insolvency Professional Entities यह देखिए Insolvency Professional Entities इसके यहां पर आइडिया दिया हुआ है जो फर्मस है जो Insolvency Professionals की जो फर्मस है जैसे हमाई CACS की फर्मस होते हैं वैसे Insolvency Professionals की जो फर्मस है जो Registered है IBBI के साथ उन फर्मस का एड्रेस यहां पर दिया हुआ है यानि कि कोई भी Insolvency Company Individual Partnership इन फर्मस से Professional Services ले सकता है तो यह पूरा यहां पर दिया हुआ है तो एक आइडिया लग गया होगा आपको IBBI के बारे में इसके अलावा आप यहां पर देखेंगे Financial Assets हो चाहे Building हो चाहे Machinery हो तो जो Valuation है वह कौन करता है Valuer करता है Registered Valuer करता है और Registered Valuer बनने के लिए वही परसन Registered Valuer कहलाता है जिसने IBBI के Registered Valuer का Exam दिया हुआ तो यह Various Institute है जो यह Training करवाते है ICSI भी उसमें से है ICI भी है जो Registered Valuer की पहले Training करवाता है उसके बाद हमको IBBI का एक्जाम देना होता है उसके बाद हमको IBBI की Membership पलती है Registered Valuer बनने के लिए आपके ICSI में Registered Valuer का कोर्स होता है और उसकी जो Training होती है उसमें मैं भी Lectures जो है Provide करती हूँ और मैं भी वहां पे Lectures जो है देती हूँ Particular Topics पे तो और काफी अच्छा कोर्स है तो आप यहां पे आपको IBBI के बारे में पढ़ते हूँ एक idea लग रहा होगा कि IBBI में हम जो है Insolvency Professional का भी कोर्स कर सकते हैं करियर की मैं बात करूँ और Registered Valuer का भी जो है कोर्स कर सकते हैं चलिए PPT पे आते हैं वापस तो यहां पे आप देख रहे है लेटेस्ट क्या है लेटेस्ट यह है कि अपरेंट 2021 में IBBI ने एक Pre-Packaged Insolvency Resolution Process जो है इसके Regarding जो Regulation है वो Notify किया है और इसमें जो है Pre-Packaged Insolvency Resolution Process for Corporate Daters कैसे Corporate Daters जो MSME Sector के Corporate Daters है उनकी बात की जारी है और इस Rule में यह बोला गया है कि जो भी Resolution Professionals है वो Independent होने चाहिए यानि कि कहीं से भी जो चाहे Resolution Professionals और उनके Partners या Directors जो भी मतलब फर्म जो Service Provide कर रही है जो Insolvency Professionals की जो फर्म है वो Independent होनी चाहिए कि कहीं से भी दूर दूर तक जो डेटर है उससे Related नहीं होनी चाहिए और यह Latest News जो है वो आया हुआ है तो I hope कि आपको इतनी चीज़े समझ में आ गई होंगी आज मेरा गला खराब था लेकिन I hope कि आपको यह चीज़े समझ में आ रही होंगी Thank you dear